भारत सरकार ने दो अध्यादेश बनाए जिनको जारी किया गया और अब वो अधिनियमित हो गए हैं, विधेयक बन गए हैं। एक है कृषि उपज व्यापार वाणिज्य विधेयक और दूसरा है मूल्य आश्वासन और कृषि सेवाओं का करार विधेयक। ये दोनों जो विधेयक हैं ये निश्चित रूप से किसान को APMC की जंजीरों में जो जकड़ा हुआ था उसको मुक्त करने वाले हैं, आज आज़ाद करने वाले हैं और जो छोटा किसान है उसे भी अपने उत्पादन की बुआई के समय गारंटी मिल सके और वो महँगी फसलों की ओर आकर्षित हो सके, वो नई टेक्नोलॉजी का उपयोग कर सके, नए नए बीज का उपयोग कर सके, अच्छे पेस्टिसाइड का उपयोग कर सके, अपनी लागत को कम कर सके, एकीकृत सिंचाई में जुड़ सके और साथ ही साथ वह निजी निवेश को अपने तरफ आकर्षित कर सके। इस दृष्टि से ये दोनों बिल बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, किसान के जीवन स्तर में क्रांतिकारी बदलाव लाने वाले हैं और मैं आपके माध्यम से किसानों को ये कहना चाहता हूँ कि इनको क्रियान्वित होने दीजिए, निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में बदलाव आएगा।
आपने इन बिल, ये जो कानून है, इन्हें इन्हें आप कह रहे हैं कि नई क्रांति आएगी कृषि के क्षेत्र में, मतलब रेवोल्यूशनरी है ये कानून। और आपने ये भी कहा कि मोदी जी ने कहा है कि मोदी जी ने खुद कहा कि किसानों के पैरों पे पर जो जंजीर जंजीर थी, जो बेड़ियां थी, वो टूट गई हैं। तो ये बेड़ियां क्या थी? और वो लघु किसान जो है, जैसे आपने कहा 85% जो है लघु किसान है, उनको क्या फ्रीडम क्या होगा, उनको रोक कौन रहा था और फ्रीडम क्या है उनके लिए, अब क्या आज़ादी है?
देखिए, अभी क्या था, किसान परिश्रम पूर्वक अपनी खेती करता है और उत्पादन करता है। अभी किसान को अपने घर से अपनी उपज को लेकर मंडी में लाना पड़ता है और मंडी में 25-30 लाइसेंसधारी व्यापारी होते हैं, वो उसके उत्पादन का ऑक्शन करते हैं। ऑक्शन में जो भी भाव तय हो जाए, किसान की मर्जी का, किसान की बिना मर्जी का, उसको उसी भाव पर अपना उत्पादन बेचने के लिए मजबूर होना पड़ता था, क्योंकि वो आज अपने माल को लेके आया मंडी तो किराया लगा, अब उसे भाव नहीं मिल रहा है तो लेके घर जाएगा तो फिर उसका परिवहन का खर्च लगेगा, फिर किसी दिन दोबारा मंडी में आएगा तो फिर उसका परिवहन का खर्च लगेगा। और बार-बार वो आए और जाए कि भाई आज नहीं तो कल उचित मूल्य मिलेगा, आज नहीं तो कल उचित मूल्य मिलेगा, तो इसके कारण किसान को परेशानी थी। और किसान बार-बार आए जाए इसके बजाय शाम तक वो इंतज़ार करता था और शाम को जो भाव लग जाता था उसी में अपना माल बेचकर जाने के लिए मजबूर था। हमारा जो एक्ट है, ये एक्ट उसको मंडी के बाहर भी किसी भी स्थान से किसी भी स्थान पर अपनी मर्जी के मुताबिक भाव में अपना उत्पादन बेचने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। APMC मंडियों में टैक्स लगता है। हमारा जो विधेयक है इसके माध्यम से APMC प्रेमाइसेस के बाहर जो किसान ट्रेड करेगा उस पर न तो राज्य का टैक्स लगेगा और न केंद्र का टैक्स लगेगा। तो स्वाभाविक रूप से जो मंडी की जंजीरों में वो जकड़ा हुआ था, इस एक्ट के बाद वो मुक्त हो सका है और अब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वो कर सकता है और किसी भी व्यापारी से वो कह सकता है कि मेरा माल इतने का है, आप लो तो ठीक है, ना लो तो ठीक है।